ओए हो यार, क्या ही smackdown है। Roman Reigns भी शो पर, Randy Orton भी शो पर और शो पर रिटर्न भी हो गया the phenomenal one AJ Styles का। लेकिन एक बात मुझे समझ में नहीं आई कि ऐसा कोई मैं मिस कर रहा हूँ क्या, नया कोई ट्रेंड चल रहा है क्या कि कोई बंदा वापस आएगा, रिटर्न करेगा तो फिर उसकी फिजिक एकदम टॉप नॉच होनी चाहिए। क्या लग रहे थे AJ Styles?
Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter.
तो इस वीडियो में हम आज बात करने वाले हैं smackdown के शो के बारे में। बड़ी सारी मस्त जबरदस्त चीजें हुई शो पर और सबसे पहले जो शो की स्टार्टिंग है वो होती है tribal chief, head of the table, undisputed WWE universal champion Roman Reigns के साथ। और Roman Reigns अकेले नहीं थे, Roman Reigns के साथ उनके wiseman Paul Heyman, Jimmy Uso and Solo Sikoa. Ring में आने के बाद सबसे पहले वो एक्नॉलेज करने के लिए खुद को बोलते हैं और वो सबसे पहले तो क्राउड से चुप होने के लिए बोलते हैं क्योंकि वहां पे रैंडी वहां पे Randy Orton के चैंट्स लग रहे थे और Roman Reigns के लिए बू हो रहा था। तो Roman Reigns बताते हैं भाई चिल रहो, रिलैक्स रहो, मैं यहाँ पे सेलिब्रेट करने के लिए आया हूँ, हॉलीडे सीजन चल रहा है तो तुम इस मूवमेंट को ऐसे खराब मत करो। और साथ में वो ये भी बोलते हैं कि हम तो अच्छे भले लोगों के लिए काम करते हैं, अगर कोई काम अच्छा कर रहा है तो हम उसे अच्छा करने देते हैं और अगर कोई गलत कर रहा हो तो हम उसे स्मैश करते हैं। मतलब इतना अच्छा वो बन के दिखाने की कोशिश कर रहे थे अपने आप को। और अब वो बात करते हैं अपनी फैमिली के बारे में, अपनी ब्लड लाइन के बारे में, अपनी समोअन फैमिली के बारे में। कहते हैं जब किसी बन, मतलब फैमिली को आगे लेके जाने की बात करने की वो बात बोलते हैं और कहते हैं अगर किसी बंदे को नेक्स्ट स्टेप अप करना है तो वो बंदा है एक। और जिमी ऊसो बिल्कुल अपने आप को प्रिपेयर करेंगे जैसे कि अब जिमी ऊसो का नाम होने वाला है। और साथ में वो बोलते हैं he is next in line और वो कहते हैं जिमी ज्वाइन मी सेलिब्रेटिंग। और उसके बाद उन्होंने नाम ले लिया सोलो सिकोआ का, उनको वो नेक्स्ट ट्राइबल चीफ बोलते हैं, ट्राइबल एयर बोलते हैं, यानी कि Roman Reigns की जब ताजपोशी हटेगी और नेक्स्ट बंदा आएगा तो वो सोलो सिकोआ होंगे। और ये सब चीज देख के जिमी ऊसो का जो रिएक्शन है वो कुछ ऐसे होता है कि अरे भाई मैं तो सोच रहा था ये सारी बातें मेरे बारे में हो रही है, लेकिन इसने तो सोलो सिकोआ के बारे में बोल दिया। और टेंशन तो हमको पता ही है जिमी ऊसो की है Roman Reigns के साथ, वो ऐसा लगता है दिखाते रहिए या फिर पब्लिकली ओपनली अभी उस बात को बोला नहीं जा रहा। इसके बाद जब Roman Reigns माइक पर कुछ बोलते हैं तभी थीम सॉन्ग प्ले होता है the wiper Randy Orton का, और उस थीम सॉन्ग पर रिएक्शन Randy Orton को बहुत अच्छा मिला था, अगर आपने उस पॉप को सुना होगा। Randy Orton आते हैं रिंग में और कहते हैं पिछले 18 महीनों से मैं इसी मूवमेंट का वेट कर रहा था, इसी मूवमेंट के लिए प्रिपेयर कर रहा था कि मैं क्या बोलूंगा, मुझे क्या सारी बातें बोलनी है। और वो बोलते हैं I am coming for you. मतलब यहां से वो चीज फैंस को अब WWE देने वाली है जो कि वो देखना चाहते हैं, and it is Roman Reigns and Randy Orton in a feud. इसके बाद वो यहाँ पे बातें बोलते हैं कि मैं तुमसे सारी चीजें लेने वाला हूं क्योंकि तुमने मेरे को जो है 18 महीने के लिए गायब किया था। मतलब अपना जो रिवेंज है Randy Orton उसको यहां पर दिखाते हैं, एंड it starts tonight और it will end at Royal Rumble, क्योंकि मैं तुझे चैलेंज कर रहा हूं तेरी चैंपियनशिप के लिए। यहां पर Randy Orton ने उसको undisputed WWE universal championship को WWE championship बोला, लेकिन ऑब्वियसली कौन ही एक आधी कोई ऐसा बंदा है जो कि इस पूरी लंबे चौड़े नाम को सही प्रोनाउंस करता है, फिर इस, इसको बोलता कोई यूनिवर्सल बोल देता है, कोई WWE बोल देता है। इसके बाद तो भाई जो क्राउड है वो पागल हो जाते हैं। वहां पर आरकेओ के बहुत सारे चैंट्स लग रहे थे, क्राउड ये चीज देखकर बहुत खुश था कि चलो Randy Orton को वो चीज मिले जो कि हम देखना चाहते हैं। इसके बाद Roman Reigns बोलते हैं जिस तरीके से ये क्राउड साउंड कर रहा है ऐसा लग रहा है कि शायद तुम डिजर्व करते हो, लेकिन उसके बाद Roman Reigns Randy Orton को एक रियलिटी चेक देते हैं। वो कहते हैं तुम इतने टाइम से गायब थे, तुमने इस चैंपियनशिप तक पहुंचने के लिए कुछ किया नहीं, मैं हूं ट्राइबल चीफ, तो तुमको लगता है तुम सामने आके मेरे खड़े हो जाओगे और तुमको जो चैंपियनशिप के लिए मैच मिल जाएगा, ऐसे नहीं होता है। और ना ये 2017 है, मैं अब तेरे से ऊपर आ चुका हूं, तू ये बात एडमिट करता है और तुझे ये बात एडमिट करनी चाहिए, और ऐसे ऐसे आके पीछे हट जाओ, अभी मैं नहीं, नहीं तुमसे भिड़ने वाला क्योंकि मैं ट्राइबल चीफ हूं और अब, अब मैं उस लेवल पर डील नहीं करता। Randy Orton माइक पे आके बोलते हैं कि हाँ भाई सही कह रहे हो, you are a legend. अब जब उन्होंने बोला तो मैंने सेंस कर लिया था कि अब आगे Randy Orton इस सेंटेंस को कैसे मिलाने वाले हैं अपने नेक्स्ट सेंटेंस में। उसके बाद बोलते हैं कि हाँ तुम चेंज हो गए हो, तुम बदल गए हो, तुम इवॉल्व हो गए। उन्होंने तारीफ थोड़ी बहुत करी Roman Reigns के साथ में बोलते हैं कि मैं भी चेंज हो गया हूं, लेकिन एक चीज जो Randy Orton में चेंज नहीं होती वो है कि वो एक लेजेंड किलर है। तो Roman Reigns को लेजेंड और खुद को उन्होंने जो है लेजेंड किलर बोल दिया। इसके बाद वो आरकेओ ट्राई करते हैं या फिर आप बोल सकते हो आरकेओ मारने के लिए डराते हैं Roman Reigns को। Roman Reigns की शक्ल देख के सच में ऐसा लगेगा कि भाई फट गई Roman Reigns की बहुत गंदी वाली। वो पीछे हटते हैं और देखते हैं अचानक से क्या हुआ, सारे ब्लड लाइन के मेंबर्स भी वहीं पे खड़े हुए देखने वाले कि क्या चल रहा है। इसके बाद Roman Reigns के सामने Randy Orton माइक पर आते हैं और बोलते हैं कि आ, मुझे अपने कुछ सुनाई दे रहा है दिमाग में, और वो ये सुनाई दे रहा है कि तूने अपनी चड्डी में कर दिए गीली पीली। तो ये बोल के फिर रोम भाई Roman Reigns को उस पॉइंट पे देखना, वो लिटरली अपने बम पे हाथ भी लगा रहे थे उस उनकी उस बात को सेल करने के, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। और जाते जाते वो Roman Reigns को बोल देते हैं डैडी is back. और जब उन्होंने ये बोला तो Roman Reigns ब्लड लाइन सब हैरान परेशान है, भाई ये बंदा आके क्या कर गया। और Roman Reigns return तो करा उन्होंने, लेकिन जो उनको ये सेगमेंट में Randy Orton ने बातें बोली हैं, डेफिनेटली जो वर्क है यहाँ से वो अच्छा दिख रहा है। और ओपनिंग smackdown की बहुत अच्छी थी, लेकिन ओपनिंग के साथ साथ अभी और भी बहुत सारी चीजें हैं। इसके बाद शो पर यूएस चैंपियनशिप का जो टूर्नामेंट वाला मैच था, Carmelo Hayes versus Grayson Waller, जिस तरीके से कार्मेलो हेस को डब्ल्यू डब्ल्यू मेन रोस्टर में दिखा रही है बहुत अच्छा है। एंड ऑब्वियसली मैच में उनको विक्ट्री मिलनी ही थी, एनएक्सटी स्टाइल बिल्कुल ये मैच था। और जो आसमान की ऊंचाइयों में जाके अपना फिनिशर मारा फिर कार्मेलो हेस ने, बहुत अच्छा था। एंड इस मैच में जो विक्ट्री है वो हो गई है कार्मेलो हेस की। नेक्स्ट हमको शो पर बैक स्टेज से Randy Orton और एलए नाइट दिखते हैं, और एलए नाइट डेफिनेटली यहां पर खुश नहीं है कि Randy Orton कैसे आ गया भाई। तो Randy Orton बोलते हैं ठीक है भाई, ठीक है हम अच्छे फ्रेंड्स हैं, वी आर गुड, लेकिन तेरे को मेरे रास्ते में आने की जरूरत नहीं है। और एलए नाइट ये बोलते हैं कि इस मैं वो सबसे पहला इंसान होऊंगा जो कि Roman Reigns से उसका सब कुछ छीनूंगा बिफोर एनीबॉडी एल्स। तो यहाँ पर उन्होंने Randy Orton की, की जो उन्होंने बात है ना जो बोली थी Randy Orton ने रिंग में Roman Reigns के सामने, उसकी अगेंस्ट वाले बिल्कुल बात बोली है। तो क्लियर यहां से है, हर किसी को Roman Reigns चाहिए। इसके बाद गाइस शो पर Kevin Owens versus Austin Theory का मैच था, ये भी बहुत अच्छा मैच था। एप्रन ड्रॉप था यहाँ पे, वो ऑस्टिन थ्योरी ने जो पटका था, स्वांटन बॉम्ब जो लगाते हैं। केविन ओवंस का हाथ टूटा हुआ था, लेकिन फिर भी उन्होंने आज जो है मैच में पूरी जान लगा दी है। एंड में उसी हाथ के पीछे पड़ गए ऑस्टिन थ्योरी, लेकिन क्योंकि उन्होंने हाथ में एक जो है कास्ट पहना हुआ था उसी से उन्होंने मारा। और जब उनको रियलाइज होता है अरे भाई अब तो मैं पिन कर सकता हूँ ऑस्टिन थ्योरी को, उन्होंने पिन कर दिया और केविन ओवंस ने इस यूएस चैंपियनशिप के टूर्नामेंट में एडवांस कर लिया है। केविन ओवेंस को भाई कहीं पर भी किसी भी जगह पर रखो, अगर ऐसा लगेगा कि यार ये चीज इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है देखने के लिए, तब भी वो उस चीज को वैसा बना देते हैं। इसके बाद गाइस शो पर बैक स्टेज से ब्लड लाइन का सेगमेंट आता है और Roman Reigns बहुत ज्यादा परेशान है कि यार मैं इतना अच्छा भला अपना आया था smackdown में सेलिब्रेट करने के लिए, Randy Orton ने जो सारा मूवमेंट है उसको खराब कर दिया है और कहते हैं कि अब तो एक ही बंदा उसको चुप करवा सकता है और वो इशारा करते हैं जिमी ऊसो की तरफ, क्योंकि आज जिमी ऊसो का मैच है शो पर। लेकिन जिमी ऊसो ने बहुत तीखा आंसर दिया, भाई Roman Reigns को थोड़ा संभाल के बोला करो, ऐसी बात। उन्होंने बोला ये बात तुम अपने ट्राइबल एयर से बोलो ना, क्योंकि वो सोलो सिकोवा को रिंग में ऐसे ही बोल के आए हुए होते हैं, तो रोमन को रोमन उनको समझाते हैं। उसके बाद जो जिमी ऊसो ने आंसर दिया वो दिया हीट में, और जब उन्होंने हीट बोला तो Roman Reigns को बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, तो अगेन उनको नो हीट बोलना बोलना पड़ा। तो क्लियर यहाँ से जो जो ये कनेक्शन सा है ना, कनेक्शन सा ऐसा करना चाहिए Roman Reigns और जिमी ऊसो को, बड़ा मस्त लग रहा है। इसके बाद शो पर Kabuki Warriors versus Zelina Vega Mission का मैच था। कबूकी वॉरियर्स का थीम सुन के आज काफी टाइम के बाद बहुत अच्छा लगा एंड ऑब्वियसली मैच में उनको विक्ट्री मिलनी भी थी। इसके बाद गाइस बैक स्टेज से एक और सेगमेंट था जिमी ऊसो एंड सोलो सिकोवा का, और जिमी ऊसो बोल रहे हैं सोलो सिकोवा को, भाई यार एक बात मुझे समझा, कुछ तो गड़बड़ चल रही है, कुछ गड़बड़ है, मुझे बताना तो जरूर अगर कुछ भी गड़बड़ होती है तो। तो सोलो सिकोवा उनको बोलते हैं यार तू मेरा भाई है, और भाई उन्होंने कैसे बोला, ऐसे अपनी ये स्पाइक दिखा के, मतलब ऐसा भाई दिखा रहे हैं कि समझ नहीं आ रहा है भाई किसी काम का होगा भी आगे जाके कभी या नहीं। तो ये जो टेंशन है वो चल रही है, और अब जिमी ऊसो ने बातें पूछना भी शुरू कर दिया सोलो सिकोवा से। अब गाइज हम लोग बात करते हैं शो के मेन इवेंट की, जहां पर Randy Orton versus Jimmy Uso का मैच था। एक क्लासिक Randy Orton ये वाला मैच था। और एक इंपॉर्टेंट चीज आपको बता देता हूं, सुपरस्टार स्पॉटलाइट का dedicated episode on Randy Orton is out on Asli Akhada, description जाके आप लोग सुन सकते हो। पूरा हमने Randy Orton डिस्कस किया उसमें, रेसलमेनिया मैच किससे होगा, आए क्या स्टोरी होगी, सब कुछ, इवन ये Roman Reigns वाली चीज को भी, और ये smackdown से पहले का रिकॉर्डेड, तो आपको और भी चीज अच्छे से और समझ में आ जाएंगी, तो जाके जरूर देखना। बाईस मिनट पूरे डेडिकेटेड Randy Orton के लिए। अब बात करते हैं सेगमेंट की, इस मैच की, तो एक क्लासिक Randy Orton वाला मैच था बिल्कुल, मतलब जैसे Randy Orton के मैचेस होते हैं ना, सब एक्शन भी है, थोड़ा टाइम भी ले रहे हैं, वो सब कुछ यहाँ पे था। लेकिन भाई मुंह से आज थूक बढ़ा रहे थे Randy Orton, ये चीज मैंने नोटिस करी, लग रहा है सारी जो एनर्जी है वो इस मैच में घुसेड़ रहे थे। Randy Orton अब मैच को फिनिश करने ही जा रहे थे, लेकिन सोलो सिकोवा का थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है, सोलो सिकोवा का थीम सॉन्ग प्ले होता है तो पीछे से एलए नाइट का थीम सॉन्ग प्ले हो जाता है, एलए नाइट का थीम सॉन्ग प्ले होता है तो उसके बाद उन्होंने सोलो सिकोवा के ऊपर अटैक कर दिया एंड इसका बेनिफिट उठाया Randy Orton ने, उन्होंने जिमी ऊसो को आरकेओ मार के इस मैच को खत्म कर दिया। लेकिन फिर Roman Reigns निकल के आते हैं, उन्होंने एलए नाइट के ऊपर अटैक किया और अब है मूवमेंट जब Randy Orton और Roman Reigns एक दूसरे को देख रहे हैं। Roman Reigns अभी रिंग के बाहर है और उन्होंने रिंग में जाके एंट्री करी, वो बिल्कुल Randy Orton के सामने खड़े होते हैं। खड़े क्या हुए, दोनों ने पंचेस एक्सचेंज करना शुरू कर दिया। आप इस ये ज्यादा कुछ लड़ रहे थे, उसके बाद जिमी ऊसो ने एंट्री मार ली, जिसके बाद ऑब्वियसली जो इक्वेशन है वो चेंज हो गई। एलए नाइट, सोलो सिकोवा, हर कोई आ गया इस मैच में, तो थ्री ऑन टू वाली यहाँ पर सिचुएशन है, यहाँ पर ब्लड लाइन भारी पड़ रही है। और भाई मैंने सेंस किया था कि आज AJ Styles शो पर आने वाले हैं, रिपोर्ट्स की ना सुन के भाई, क्योंकि वो तो पता नहीं कैसी चल रही थी, लग रहा था कि आज आ जाएंगे शो पर AJ Styles, शायद मैंने कल वीडियो में बोला भी था, पता नहीं।
और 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 आज शो पर जो है AJ Styles का रिटर्न हो गया। उनका थीम सॉन्ग प्ले हुआ, थोड़ा अजीब तरीके से हुआ, वो शुरुआत से नहीं हुआ था, मतलब बीच में से ऐसा शुरू हुआ। और AJ Styles को हर कोई देख रहा है कहां से एंट्रेंस करेंगे, लेकिन AJ Styles रेडी हैं रिंग के पास, रस्सियों के पास, रोप्स के पास अपने फिनोमिनल फोरआर्म के लिए। और Roman Reigns के ऊपर जो उन्होंने अपना फिनोमिनल फोरआर्म मारा, मारा है, या तो Roman Reigns का सेल इतना खतरनाक है और जो भी था बड़ा मस्त और मजा आया उसको देख के, एकदम धड़ाम से Roman Reigns रिंग में गिरे। और AJ Styles की जो फिजिक लग रही थी भाई, फिजिक दिखाने के लिए उन्होंने लिटरली अपनी जो टी शर्ट है, अपनी जो शर्ट है, जो भी उन्होंने टैंक टॉप सा पहना था, उसको उन्होंने फाड़ा और फाड़ने के बाद एक कमाल का AJ Styles बाहर दिख रहा था। इवन ये चीज देख के सबको ही, मतलब Randy Orton भी इंप्रेस कर, भाई क्या दिख रहा है ये, ये तीनों लोग जो है रिंग में सेलिब्रेट कर रहे होते हैं और ब्लड लाइन को भागना पड़ गया, जो कि ब्लड लाइन यूजुअली भागती नहीं है। लेकिन तभी AJ Styles ने कुछ ऐसा किया जो कि अनएक्सपेक्टेड था और उन्होंने एलए नाइट के ऊपर ही अटैक कर दिया। और ये चीज देख के Randy Orton के एक्सप्रेशन के ऊपर जरा ध्यान देना, अगर आपने देखा हो smackdown में तो भाई उन्होंने ऐसा देखा ओ उसने मार दिया इसको, लेकिन क्योंकि ऑब्वियसली एलए नाइट के ऊपर अटैक करके ज्यादा हीट मिलती है AJ Styles को, तो क्लियर यहां से हील टर्न सा लगा। और उसके बाद AJ Styles ना रिंग में होते हैं ना Roman Reigns की साइड होते हैं, वो वहां से चले जाते हैं और Roman Reigns भी शॉक्ड होता है ये क्या हुआ। और AJ Styles का स्वैग ऐसा था कि बिल्कुल बगल से निकल के गए ब्लड लाइन के, और ब्लड लाइन के किसी एक मेंबर ने उन पर चू हाथ उठाने तक की कोशिश नहीं की। तो ये न्यू AJ Styles का शो पर हर किसी बंदे हर किसी बंदे का यहाँ पे जो गोल है वो है कि भाई मुझे मेन इवेंट सीन में आना है। और smackdown की एंडिंग देख के भी बड़ा मस्त लगा, प्यारा सा लगा। बाकी आपको आगे की और कहानी जानने के लिए डिस्क्रिप्शन जाके Asli Akhada Spotify पे जाके जरूर सुनना, Randy Orton के ऊपर पूरा डेडिकेटेड। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दो। और तब तक आप जिंदगी के मजे लो, वरना पता है ना जिंदगी आप समझ ले लेगी।